हाई दोस्तों वेलकम बग टो मैं चैनल आईए आपका स्वागत है मेरी यूटूब चैनल पर तो बढ़ते हैं एक और नई रेसिपी के तरफ जो है जलेवी तो जलेवी की रेसिपी मैं आप लोगे लेके आई हूं दोस्तों आप लोगे कैसे लगती है कमेंट बॉक्स में बत लोग सर्थ पढ़ते हैं चलिए इधर ले लिया है मैंने बॉल में ले लिए मैने दो कप मैदा आप एक कप ले सकते हैं तो क्वानिटी अपनी जितनी जैसी रखनी उसे साब से ले लीजिएगा तो सीधा-साब मैंने बताया आपको दिखाया है आपे देखें दो कप मैदा मे ही ले लिया दिषी घी मेल्ट करके मैने तूटेवल स्पून घी लिया है और इसको अच्छे से मिला लेंगे स्पून यह ज्यादा प्स इतना मिक्स करने केंगा मैं हाथों से इसमें मिक्स कर यूणी दोस्तों क्योंकि हाथ दो यह से नहीं हो पाएगा सो इसको अच्छे से हम मिक्स कर देंगे मिक्स करने के बाद इसको इसमें डालेंगे i1 4 कफ दही आप दही डाना चाहें डाल सकते सकते हैं ऐसा को जरूरी नहीं है बैने जो हल्वाई जैसा डेस्ट आता है जलीबी में थम्हासा खटा ब्सक्राइंग जैसा फ्लेबर जी भनाता आता है जो फ्लेवर आता है इस तरह इसमेश कोशिश की है तो आप भी कर सकते हैं जाल सकते हैं थोड़ा से 2-5 सब्सक्राइब दाल दीजिए थोड़ा हलका सा इधर एक पाउश ले लिया मैने इनो का वो भी सी में मैश कर देना अच्छे से मिला देना हाथों से रगड रगड की कूप ठीक है अब धीर से थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालेंगे एक कप पानी डालेंगे हम पहले एक आपको मैदा मिक्स करनी पड़ेगी फिर जो क्वंटिटी है जिससे आप समने लिया है ना उसके हर सीच मैजरमेंट से लिया है दो कप मैदा है टू टेबल स्पून देशी घी लिया है एक पाउश इनों का लिया है वन फोट कप दही लिया है तो आप लिख लिजिएगा कह याद रहेगा आपको अगर आप दही स्किप कर सकते स्किप करना चाहें तो कर सकते हैं अगर आपको थोड़ा हल्का सा कट्टा फ्लेवर नहीं चाहिए जलेवी में आपने खाए होंगी जली भी हलवाई की थोड़ी सोगी खती होती हैं हलकी सी लाइट बिल्कुल एक दम बहुत ज़्यादा कट्टा दही नहीं लेना दोस्तों ताजा दही लेना है ठीक है यह द्यान रखिएगा और यह पानी देखें मैं आपको दिखा रही हूं एक कप है हां से को अच्छे से फैट लीजिए इसको बढ़िया से एक ही डारेक्शन में ठीक है इस तरह से लंस नहीं रहना चाहिए बढ़िया से फिट चाह है हमारा बैटर जो है जलीबी का तो जलीबी जितनी टेड़ी होती उतनी टेस्टी होती है दोस्तों तो आप बनाईए बनाके देखिएगा और मेरी रेसिपी फुल वाच कीजिएगा और मेरी चैनल पर अगर नए हो तो सब्सक्राइब और लाइक शेयर चरू कर दीचेगा कमेंट करके बताईएगा अगर आपको मेरी जरसी पी रेसिपी अच्छी लगी हो मेरी बनाने का तरीखा अच्छा जागा लेंगे आप कोई भी दूद की थैली या कोई भी पैकेट ले सकते खाली पैकेट जो आपके पास बढ़ा हो चिक है दूद का पाँच जो होता ना खाली रहा ता उससे भी बन जाता है दोस्तों मेरे पास पाइपिंग बैक थी बॉटल भी मेरे पास रखिए लेकिन पाइपिंग बैक से थोड़ी पतली जलीविया बनती है मतलब थिकनेस इसके पतली पतली आती है कुरकुरी किस भी चाहिए तो पतली बनाईए जो वाटल रखिए उसका थोड़ा सब थोड़ी उससे मोटी आती इसलिए फिर हमने उसको यूज नहीं किया है यह दिखिए ध इसलिए बैटर डाल लेंगे इधर उदर ना जाए अराम से डालिए यह दिके कैसे फर्मेंट हो गया है अच्छे से दही डाला यह इनों डाला है कितना अच्छे से बैटर देख सकते इसकी कंसिस्टेंसी कैसी यह देखिए दोस्वों बहुत चाहला पतली नहीं करनी इसी से iç में जली भी बनेंगे निंदोस्तों से जली आये यह बनाते चाउसनी एक कप ले लिए चीनी 50 धाग खाने लिया पानी ठीक है और यह मैंने घुलाब करें जोता है गुलाब का जी कर अच्छे से और दोस होता है को मैंने कलर ढाल दिया है कलर भी है और इसका फ्लेवर त आएगा तो यह जो कलर है गुलाब फ्लेवर है और इलाइची फ्लेवर देखिए मैंने डाला इलाइची थोड़ा सा तो दोनों कॉमिनेशन इतना अच्छा आया था दोस्तों चलिए भी टेस्टी बढ़नी पी यमी बनी पी आप लोग बनाईएगा कलर डाना चाहें डालीए स्किप करना चाहें स्किप कर सकते हैं कोई जरूरी नहीं बिना कलर के भी अच्छी बनती है इलाइची आप डाल दीजिएगा सो यह देखिए मैंने अच्छे से मैंने क्या किया है इसको रोल रोल कर लिया है जली भी टेड़ी हो कैसे भी हो कुछ भी कैसे भी बने आप बना डेखने अंतर नहीं होगा vim लो आंप यह भी ढंशनें दिलीवी लगेंगे अगर इससी तरह कर है आप बनायें गेंगें यम्मी टेस्टी में वह जैसे लिली कुघे हएं धर्सक्राइज नहीं धाल दीगे बस यह से निकाला है हमने है बस GSM में डाल दिया है ठीक है जलेवी अगर घी में बनती है तो जादा अच्छी रिफाइंड ना यूज करिएगा दोस्तों घी में बनाईएगा तो जलेवी का टेस्ट इतना अच्छा आता है बहुत-बहुत यम्मी आता है यह दिखिये मैं यह सब अच्छे से स्ट्रेन कर जितनी चाशनी चाहिए थी उनको मिल गई है बाकि इधर आप दूसरा वैस्ट त्यार कर लेंगे देखिए एक वैस्ट हो किया था दूसरा चाशनी में बनाके और तुरंद चाशनी में डाला चाशनी गुनगुनी रखिएगा दोस्तों और बनाईएगा पुशिश युँट बच्चों की बहुत फेवरेट उत्ती है जितना चाशनी सो करने थी उतनी कर लिए ड्ली में जूसी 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 जूलेवी देखिए दोस्तों कि यामी-यमी लग रही है दीखने में खाने में भी त्थी टेस्टी कि दोस्तों आईए नज्वाय करते हैं आप लोग भी टेस्ट कर लीजिए गानिश करते हैं पिश्टा बादाम जिसे डेकॉरेट करना चाहें कर सकते हैं गानिश कर सकते हैं जलीवियों पे तो वैसे भी चाशनी में डूबी और मंदब रस बरी हुई जलीवियां देखिए कितने अच्छे से रस बर गया है कितनी य आपको बहुत-बहुत-बहुत मुवारःफ को बहुत शुप कामनाये हैं को आपके परिवार को दिपा बहुत करें करकर देखिए बान करने करके बताईएगा क्या पना के बस्까요 का कैसी लगी है और बनाके जरूर दिखिए गैठ दो लाफलेट है आगे दूसरी वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई ठैक्ट वर पोचिंग दोस्तों बाई